जेहन दोस्तों आप सब्सक्राइब अपने यूट्टीब चैनल में आज हम करने जा रहे हैं चेप्टर निम्बर 3 लिनेर इक्वेशन इसका हम करेंगा एक्रसाइज निम्बर 3.3 जिसके अंदर हम लोग एलिमिनेशन मेथड जो हमारे पास उसके हम कोशन करने वाले हमने इसक को बनाने के लिए तो उमीद है कि आपको समझ में आया होगा आपने देखा होगा अगर आपने नहीं देखा है तो आपको यहां पर जो कोशन कराने वाले हैं उसका क्लियर नहीं हो पाएगा तो उसका डिस्क्रेशन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर आई फिर हम आज का अपना क्वोशन स्टार्ट करते हैं, तो देखेंगे, जैसे सबसे पहला जो क्वेशन मेरे पास सब्सक्राइब की solve the following pair of linear equations by the elimination method and the substitution method तो हमने ने इसको substitution method से बना लियता हूँ, तो अब मैं इस question को substitution method से नहीं बनाने वाला, अब मैं सरफ इसको elimination method से आपको show करने वाला हूँ, तो जैसा सबसे पहला जो question है कि x plus y is equal to 5 and 2x minus 3y is equal to 4, इसको मैं भी solve करने वाला हूँ by the method of elimination method, देखें सबसे पहले equation ले लेते हैं, x plus y is equal to 5 है, and 2x minus 3y is equal to 4 है, हमने ये तरीका देखा था हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि आपको पहले अगर आपको नहीं देखा आप नहीं देखा वीडियो, तो प्लीज पहले इसको distribution box से देखे, method को जाने कैसे था, क्या था, उसके बाद ही हम इसको करपेंगे, या जाना अस असानी हो जाएगे, तो हमने वहाँ पर यह देखा था कि, जैसे कि नहीं यहाँ पकिसी एक को choose करना हो था, इस के लिए मैं उसको solve करने वाला हूँ, इस variable को UP, निकालने वाला हूँ, तो मान लेते हैं कि हम लोग यहाँ पर x को choose कर लेते, तो x का हमें देखे, दोणों का sine plus सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब करें तो जिसमें कि हमें दोनों सेम से मिलते हैं तो दोनों तरीका से मैं करने वालो एक से मतलब कि अगर साइन से होता है तो क्या होता है तो उससे पहले हमने यह भी जाना था कि इसको सॉल्व करने के नहीं हमें जिसको भी चूज करते हैं उसका कॉफिशिंट बराबर होने चाहीं यह चीज़ हमने देखा था देखे एक्स के पास यहां टू है हम यहां पर वन है तो अगर मैं मैं को क्या करating बन को मैं टू से मंट टीप्लाइ ककड़ हों और इसको लोन से मैं टूपिशिंट हो Church गा। हो सबको करना पड़ेगा इसका मतलब मेरा जो एक्वेशन के त्यार रहेगा प्लस टू वाई इस इकॉल टू फाक्ट हो जाए टैन हो जाए एंड सेकंड एक्वेशन से बन जाएगा पस बन समय करना है तो हम लोग इसको सेम एलिटीज उतारते हैं आप साइन क्योंकि यहां स सेमें है और सब्सक्राइस करते हैं तो हमें यहां प्लस होजाएगा मैनस तो प्लस हो जाएगा एंड इसका है तो मैनस हो जाएगा यह हमने कंदे कर दिया अब देखिए नेगटिव नहीं बोलत जाएगा इाहा रघवाई का साइन हिव ने बोलत जायगा है प्रस अन्हेटिर ने बॉलत जाएगा पॉस्ट्टिव लोला जाएगा फोर् कसम पॉस्टिव होला जाएगा तो सीम एकस प्लस में है तू औरasten मैंने दोनों फ़ें यहां पर जाएगा टू वाई प्लस में है एंट री वाई प्लस में तो यह बनेगे अपने पास 5y is equal to 10 minus 5 4 हो गया है 6 तो y की value जो यहां से आने वाली है वह आज जगे हमाई पार 6 by 5 यह है बस y की value आ चुपी है अब हम क्या करेंगे इस इसी y को value को ले करके हम किसी भी equation पूट कर देते हैं माने फिर्स्ट ने पूट कर देना सेक्ड में जिसने वो क्या कोशन असान लगे उसने हम शॉल कर दे इसको पूट कर दे तो हम लोग पूट कर लेते हैं भाई पूट y is equal to 6 by 5 in equation first तो x plus y is equal to 5 था x plus 6 by 5 is equal to 5 हुआ एक्स इस उकल टो 5 minus 6 by 5 होगे तो एक्स उकल टो अंसे में देंगे 5 आजए यह आजाएगा में पास 25 6 means x is equal to 19 by 5 हमारे पास साथ से राचुक है यह हमारे पास साथ सा बन चुक है ना तो हमारे पास भाई एक्स की वैल्यू भी आ गई यए तो यह हमारे पास सिम्पल सा एक्वेशन में भड़ा हो चुक है अब इसी तरह हम लोग करने वाले इस से कंड है कि इसी तरह हमारे पास है 3x plus 4y is equal to 10 and second equation है 2x minus 2y is equal to 2 ठीक है यह हम पास equation गिवन है अब मैंने यहां बता है कि यहां मैंने सब्ट्रेक्श्मेटर से किया मदर साइन अगर सेम हो तो अब यहां मैं को करके दिखाऊंगा अगर साइन है पोली तो क्या हो मतलब मैं इस equation में इस question को solve करने के लिए y को चूज करने वाला वाई को चूज करने वाला तो देखिए पहले का sign प्लस में हैं दूसरे का sign माइनस में है तो इसको सेम कैसे करा जाता है उसकी बाद में बात करेंगे लेकिन अभी के लिए हमें पहले उसका coefficient equation सेम करना पड़ता है तो इसको माने इतने first equation इसको माने इतने second लेकिन अगर थोड़ा सा दिमागा लगाऊंग तो यार मैं ये जानता हूं कि इसको मैं लिए तो कर लेंगे 3x plus 4y is equal to 10 हो चुका है second को मैं पूरूफ करूंगा तो 4x minus 4y is equal to 4 अब क्योंकि यहां पर elimination का मेरा sign opposite है and value जो है वो coefficient जो है वो same आ चुका है तो अब हम करें यहां पर addition method को use करने हो एडिशन method में simple ऐसी कर देते हैं और हो cut कर दें तो यह आगा अबने पास 7x is equal to 14 अब x की value आजागे 14 upon 7 मतलब कि आगे 2 तो x की value आजागे है अब इसको किसी input कर दें माने जी कि हम लोग लिखते हैं put x is equal to 2 in equation किसी में भी रख देंगे 1 या 2 किसी में भी रख देंगे आपका तो अगर solution सही है method सही है तो आपका अनसा बिर्कुल सही आने वारा है तो एक से जो टू था तो मतलब कि यह मैं output करूंगा इसके अंदर first में तो three multiply two plus four y is equal to ten हो चुका है six plus four y is equal to ten four y is equal to ten minus six मतलब कि four since y is equal to four upon four four y is equal to one हमार पास answer आचा मतलब x की वेलू two and y की वेलू one हमार पास साथ बन चुका है यह हमारे पास solution बन चुका है अब करते हैं इसका next question next question में थर्ड question दे रख रहा है three x हमारे पास three x minus five y is equal to four को लिख सकता हमें इसको क्योंकि four ले रहांगा zero के तरफ तो प्लाइस में प्लस हो जाएगा यह हमारे पास इस equation को कैसे लिखोंगा कि two y को मैं x के तरफ लेकर आ रहा हूं जो कि two y प्लस में जाके मैनस का हो इसका मतलब nine x minus two y is equal to seven per second equation में के त्यार होगे अब हम लोग किसी भी वैरीवल को चुन लिची और उनके sign को सेम कराते हैं मानिजे कि हम लोग इस बार x को से सेम कराते हैं तो देखिए सब से असान तरीक में बताएं ला कि nine को उपर देज दीजी और दूसरी को नीचे करण दीजिस सबसे हैं लेकिन इससे बड़ी वैल्यू बन जाते हैं तो हम क्या करेंगे फर्स्ट को थी से मिल्टा कराने हों थाक्र नाइन बन जाएगा एंड इसको में बन सब्सक्राइब नाइक्स माइनस फ्टीन वाई इस इकुल टूल हो चुका है एंड यह बन यह सान इक फोल्ट होचुका है यह खतम यह खतम तो वाई की वैल्यू आ चुकी माइनस फैफ पॉं थाटिन यह पास वाई की वैलू आचुकी तो अब हमें पूट करना होगा इस इक्वेशन को इस वैल्यू को पूट कर देजी आप किसमें भी आसे मानने थे हैं कि हम असा पर सब्सक्राइब नहीं होगी आप किसी ने पूट कर लिए पूट था तो थी इंटू एक्स तो अपने पास सई नहीं थी एक्स सब्सक्राइब यह बन जाएगा आपके पास 27 का 27 इसके बाद जो बचा है इसके पाद हम एक्स की वैली को उठाके दूर्शी रोपने वाले तो एक्स की वैलों पास बन जाए लिया आपकर ट्वेंटी सेवन अपन थार्टी मिन्स एक्स की वैलू आ चुगे ने पास सब्सक्राइब यहां नहीं जाना था सब्सक्राइब यह नीची आना था यह नीचे ठीके टिल में नाइन पे गया तो एक्स की वैलू ओगे नाइन अपन थार्टी अब इसी तरह हम लोग करने वाले सेकंड एक्वेशन को और लग फॉर्थ कोशन को अब देखे फॉर्थ कोश्चन में हमें एक वैलू फ्रक्षन में गीवन है तो पहले लिख लिए तो उसके बाद हम समझाते हैं क्या से करते हैं तो फर्स्ट व्रक्षन जो हमें गीवन है एक्स अपॉइंट या फिर ऐसे देख लिए वहीं सबसे पहले हमें फ्रक्षन तो फिर फर्स्ट में हम लोगे लसे में तो टू और ट्री को से लिएगा एक्से में प्लै करेंगे तो अपने पाद बनेगा 3x- अब 6 को दूबड़ा 3 से डिवाइड करेंगा 2 बचेक और 2 को 2y 7 प्लै करेंगो 4y बचके त्यार हो गया इस उकल टू माइनस वन इसको क्रोस करवा देंग तो पहला उक्वेश्न में पास बनके आये इस यह तो यहां पर करा देते हैं तो अपने पास बंके त्यार हो चुका है थ्री एक्समाइडस वाई इसक्राइस आप सालुशन कर देते हैं जो इस यहां पर एक्स के कुछ नहीं करना सेम करने को जो तो नहीं है अब डाइट हमका कोश्ण बनके त्यार हो जाएगा तो यह बन गए 3x minus y is equal to 9 साइन को चेंज करते हैं minus plus minus यह खता यह बन गए अपने पास 5y is equal to minus 6 and minus 9 मानस का 15 बनके त्यार होगे तो y is equal to minus 15 upon 5 यह गया 3 पर तो य की वैल आ चुकी मानस का 3 यह बन गए अब इस वैल्यू काम पूट कर दिते हैं चाहे फर्स्ट में करें चाहे सेकंड में करें यह फिर सब्स्ट में कर दिए किसम में कर देते हैं को यह बनके कर दिक नहीं आए तो यह से माइनस 3 is equal to 9 हो गया, 3x plus 3 is equal to 9 हो चुका है, 3x is equal to 9 minus 3 हो गया, 3x is equal to 6 हो गया, and x is equal to 6 upon 3 मंदला की x is equal to 2 हो आ चुका है, तो x is equal to 2 and y is equal to minus 3 हमार पास solution बन चुका है, तो यह हमार पास चोथा कोश्म हों के त्यार हो गया, अब हमार बढ़ते हैं, इसके next question के तरफ, question number है, अच वर्ड प्रोलम साथ चुक्या है, वर्ड प्रोलम देखें, वर्ड प्रोलम का हमने substitution method से भी किया था, तो वहाँ पर हमने बस इतना देखना है कि अगर हमें question sun में नहीं आ रहा, कि if we add one to the numerator and subtract one for the denominator, तो सिंपल सी पात है, पहले पात numerator और निमेटर होता किया, यह कोई fraction होता है, यह कोई fraction होता है, हमाने तो हम लोग लेट कर लेते हैं, let the numerator is equal to x and denominator is equal to y, तो हमने एक्सिलेट कर लिया, y कोई कोई दिमेटर करते हैं, तो मैंना fraction हमाल पास क्या बनने माला है, fraction हमाल पास x अपोन y बनके थ्यार होता है, तो अब कोईशन के साथ से पढ़ते है, according to question, तो कोईशन बोला, if we add one to the numerator, okay, numerator में मतलब उपर वाले से मुझे one को add करवाना है, पहली बात तो fraction था ये वाला, one हम लोग इसके अन्दर add करवा देते हैं, and subtract one from the denominator, subtract one हमने करा दिया, fraction reduces to one, ये answer इसका one लाके दे रहा है, मतलब मेरे पास ये value बन चुके न, अब इसको solve करेंगा तरीका है, cross implication कर देते हैं, one से भाई उपर अन्रसमेंट पर होगा, तो x plus one is equal to one, जब इसे सभी होगा, y minus one होगया, तो उन्हों variable को एक तरफ कर देते हैं, x minus y is equal to minus one, minus one, तो x minus y is equal to minus two, हमने पास पहला equation बन के त्यार होगा, अब बनाते हैं, second equation को, तो बोलागे, it become one upon two, ये value होने one upon two, आ जाती है, कब आ जाती है, if we only add one to the denominator, अगर मैं denominator में one को add करा तो, ठीक है, तो x तो उपर ठीक numerator था है, इसको में तो कुछ add करा नहीं है, बट डिनोमेटर में, जो डिनोमेटर था जाती है, ये हैं बस question के त्यार होगा, इसको equation solve करते हैं, तो बहुरे पाट टू एक्स is equal to y plus one, तो two x minus y is equal to one another second equation के त्यार होगा ना, अब यहां पर दोनों को देखिए दरा y का variable देखिए y का दोनों variable same भी है, और y का sign भी same है, sign variable भी same है, मतलब यह होगा कि अगर यहां पर मुझे y को choose करना चाहिए, क्योंकि मुझे यहां कुछ करना नहीं पड़ेगा, कुछ करना नहीं पड़ेगा, तो x minus y, आप कर भी सकते हैं, आप x को भी ले सकते हैं, हमने इस process देखा है, वैसे कर सकते हैं, कोई answer में कोई change नहीं आने वाला है, यह हम पास बन गया, sign को change करते हैं, क्योंकि sign same होता है, तो हमें उसको change कराना पड़ता है, हमें subtraction method यूज कराने वाला है, तो minus y, plus y, minus y, यह कतम हो गया, यह कतम हो गया, minus x is equal to minus 3 बन गया, x is equal to 3 बन गया, तो x is equal to 3 बन गया, इसका मनलब हम इसको put कर रहते हैं, किसी equation में, किसी equation में put कर रहते हैं, तो मान लेते हैं कि हम लोग first equation की बात करते हैं, x-y is equal to minus 2 हो गया है तो x के हम 3 रख रहे हैं 3 minus y is equal to minus 2 हो चुग है 3 sorry 3 को तो उधर दाइंग नहीं माइनस y is equal to minus 2 minus 3 हो गया है minus y is equal to minus 5 हो गया इसका मतलब y is equal to 5 बन चुक है y is equal to 5 बन चुक है तो इसका मतलब ये हुआ कि हम से पूछ गया तो what is the fraction fractionरी फैक्षन हमने देख था तो तो फैक्षन को पा कि नोभलत था Hero यह सबनके पर टिए किसी कितिने बंद्हों कितने भी बंद्होन सब कांमे प्रेजेंट double की लेट करना होता है तो यह तो यह बन्दिया बीना को सोचैंड बीना को स्वोच filter कर सकते हैं कि नूरी है और सुनू है तो हम दोनों की एक को प्रेजंट एज लेट करेंगे आज की टाम कितना होगा तो लेट दो प्रेजंट एज ओफ नूरी इस उकल तो एक्स एयर्स के लेते हैं एक्स एयर्स के लेना एंड सेम एज प्रेजंट एज आफ सोनु इस उकल टू वाइज यही बात है हमने कर लिये जिना अब बोला गया देके न हम लोग अगर हमसे बोला जाएगी आप पाट साल आगे जाए या पीछे जाए लब खुर सोच लेजिए जैसे कि अभी आपकी उबन मानेजिए कि मानेस करोना पड़ेगा प्रेजंट एट से मानन पड़ेगा और हमें आप वोला जाएं कि पाट साल आगे चलना है ठीक है तो तो इसके लिए हमें आपकी ऐज के साथ में प्लस का फाइफ कराना पड़ेगा यह बात है तो यहाँपर देखिए हमसे बोलेगा फाइज तो अगर नों पार साल पीछे जाने कोश्च को तो आपके भाई का भी तो मुझे पार साल पीछे करना पड़ेगा तब तो हम कर पाई कि पाप सब पहले क्या पाउचीच तो उसे साथ देखिए तो हमें सबसे पहले फाइफ यह अगो की बात करना अकॉर्डिंट तो पॉष् अब बोला है नूरी चाजल साथ थैस और सुन रहत और जो था तीन मोला था था फ़्यूटा नौम्ट वा खिर सुछक्यक कि अगर यह चोटे नबर में कराऊंगा तब घृत अबधे हां बरबर होगा अगर है बड़े हैं मैं जो वर गड़ी है नूरी साथ hai नूरी में तो यहां पर मैं समझ सकता हूँ कि इसको मुझे 3 से मेंटिप्ला कराना होगा तो इसका मतलब होगा x-5 is equal to 3y-15 हो गया है एक तरफ कर देते हैं इसको x-3y is equal to यहां पहले कि त्यार होगे अब आगे बोलेगा 10 years लेट 10 सल बात क्या होने वाला है x-10 and y-10 दोनों की एज में हमें 1010 एड़ करा दिया है नूरी विल बी नूरी जो है वो ट्वाइस ट्वाइस माना दोगना है डबल है तो डबल है किसके सोनु से यहां इंट्वाइब कराना है तो यहां पर भी हम लोग मल्टिप्लाइब टू कराने वालने यहां बैस काम बन गया तो कौशन सॉल्व करें x-10 is equal to 2y plus 20 सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब जानते हैं कैसे करते हैं तो स्ट्रेंड हो गई होना तो एक जी करते हैं है यह कतम हो गया इसके बाद में य की वैलू को किसे बीपुट कर देते हैं मानियोजी हम फूटिटि से कर देते हैं सेक्रेंड एक्वेशन करवा देते हैं तो सेक्रेंड एक्वेशन पूट कराने कि हम क्या करने वाल है कि x-2y is equal to 10 था तो x minus 2 into 20 is equal to 10 हुआ इसका मदलब x minus 40 is equal to 10 हुआ x is equal to 10 plus 40 हुआ x is equal to 50 years मार बन के त्यार वे तो यहां statement लिख देंगे कि नूरी नूरी ज प्रेजन एज इस 50 years एंड सोन सोन प्रेजन एज कि इतना है 20 years का statement जरू लिखना आपको statement बाने वाले पूश्में statement में last न जरूर use करना चाहिए है न यह उपा second question ने बना लिया अथो सा इसको repeat करना पड़ेगा आपको कभी भी आप इसको solve करना चाहिए तो इसको इबर आप बार बना कर देखिए तो आपका बन जाए और नेक्स कोशन दे बढ़ते नेक्स कोशन में देगे यह कोशन तो अच्छा है बढ़िया आपके कही न बोर्ड में कहीना कर जरूद देखने वाला गारेंटी तो देखिए थर्ड कोशन में गिवेन इस सम्ट टू डिजिट नंबर इस नाइए कि दो डिजिट का कोई नंबर है उनके डिजिट को प्लस करने पर नाइन बनता तो पहले बढ़ टू डिजिट नंबर होता क्या है देखिए तो डिजिट नंबर भाई जैसे हमने मानने 56 है अब 56 टू डिजिट नंबर हम जानते हैं कि यह मेरे पास वन डिजिट होती है और इसको हम कहते है टेंज देदेदे यही बात है टेंज डिजिट और 56 को अब मैं क्या लिख सकता हूं 50 x 10 प्लस 6 लिख सकता हूं ठी गों 7 इंटू 10 प्लस 3 लिखूंगा मुझे माने ज़े 81 लिखना है एट इंटू 10 प्लस 1 लिखूंगा यही बात है तो यहां देखिए 10 तो सेम है समय है ना 10 सेम है लेकिन प्लेस वैलू चेंज जा थी एक्स जो वन स्प्लेस और 10 स्प्लेस है वह हर एक बार चेंज जा ला है तो वन स्प्लेस और 10 स्प्लेस की पोडिशन डिसाइड करेगी इनकी वैल्यू डिसाड करने वाली है कि वो डिजट बनना का चारा है तो हम लोग ऐसा रट करने वाले कि वन स्प्लेस को मैं रट करूंगा एक्स एंटेंस प्लेस को मैं रट करने वाले तो यहां प्लेट क प्लेस डिजिट इपल टू वे अब लगया है सम आफ टूर्जिट नमबर इस ना अच्छा सब्सक्राइब नमबर क्या बनने वाद एक्स के साथ और वाई के साथ जिसका में टैंस माल टैंस के साथ टैंबंट पाई होड़ा बार बना इसका मरना मैं समझ सकता हूं की टैन वा ही प्लस यही को है पास नम्बर है यह किनी principle लेगे और अगर मैं स informing देव किर दो नमबर ले दूग्टो क्या होगा कि जिए समट लेू तो खुलगा टैंस कर दीचिmiş मतलब रहन ने वाला है टैनेक्स प्रेस्ट यह पास रिबस नंबर बन के त्यार हो इसको टादे तेंग बढ़ है इसको अटा दिए तो अब कुशन बढ़ते बोलागा समनों डिजिट्स अब टूरीट नमरीज नाइ मतलब की नंबर में जो डिजिट्स आरे ने उन्दो प्रस करें पना अब सेकंड विशन देखिए शेक्ण जो आल्सो नाइन टायम जैन नंबर भाई नंबर का नो गुना तो टैन वाई प्लस एक्स ये कॉन था नमबर था इसका नाइन टायमस तो मटीपेल नहां कर देंगे बात हो गया इस ट्वास दन नमबर आप्टेंड बार्सीं दॉडर कि जब उल्टा करने पर उसका डबल कर दियेंगे तो दोने बराबर आ रहा हुँ है मैंने कि टू टाम्स किसका उल्टा करने पर जिसको हम लोग आने वाले टैने एक्स प्रस फॉबाइं फॉइंड नमबर वो नमबर क्या थे बस यह बात बोली गई तो पहला एक्वेशन बन और वाई को इकत्रफ कर दिजें तो वाई को इधर कर देता हूं मैं 90 मानेस टू हो गया है 88 वाई एंड यह बन गे अपने पास मानेस का 11 एक्स इस एकल टो जीरो मतलब यहां से मैं अगर एक्स के रूट निकालना चाहूं यहीं से अगर मैं एक्स की या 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 निकलना लिए टो लिए टű Works वाई की वैल वाई एक्स अपन एट ऑशंगा एक्सफॉट सक्तुर्चhen वाई प्रॉटल में put in x plus y is equal to 9 हो चुका है तो x plus y की जगह मैं put कर रहा हूँ x plus 8 x upon 8 is equal to 9 solve कर लेते हैं इसको else हम लेंगी 8 का हो गया 8 x plus x is equal to 9 upon 1 हो गया है means 9 x upon 8 is equal to 9 upon 1 हो चुका है नाइन से नाइन एंड खताव इसका मतलब x की वहलो आचुकी 8 की मतलब नमबर क्या था नमबर हमसे पूटा फांड नमबर उच्छा गया फांड नमबर हम पर समने लिया था 10 x plus y इसका मार दब 10 into 10 sorry 10 y था sorry 10 y plus x था तो y की वहलों परस बन रही थी वाई की निकाले नहीं हमने यह निकाल रहते हैं वाई की वहलों पर बन दी थी एक्स अपॉन एट क्या लिए एक्स अपॉन एट मतलब की एट अपॉन इसकी वहलोगी वह तो 10 into y plus x की वैलू एक्स की मार लब टेन प्लस एक्स की वहलों नमबर हो गया है 18 का यह है बस बन के त्यार मरों नमबर था 18 का अब बढ़ते हैं इसका सेकर्ड फॉर्थ कॉशन के तरफ फॉर्थ कॉशन हमें दे रख मीना मान टू बैंक विट्रो टू आग्स तक कैशियर टू गिव फिफ्टी रूपीज और रूपीज नोट्स तो चाहती है कि कैशियर से न उसको सिर्फ पचास रुपया नोट और सौ रूपया नोट ही मिले मीना गौट 25 नोट उसको टोटल में इनी दो की नोट मिला करके 25 नोट मिलता है तो फाइंड हाउ मैं नोट्स ओफ टी रूपीज और रूपेज तो दोनों को कितने कितने मिलें हमसे यह पूझाना चाहा है ठीक है तो लटम से नुबर नोट्स पूछना चाह रहा है तो लटे नम्बर ओफ नोट्स आफ यहाओ रूपीज फिफ्टी इस उकल टुमन लिए एक्स है एंड न अब है न हमें तोटल रुपी जो निकालने 22,000 है तो जितने भी नमबर ऑफ नोर्स होते हैं उसके साथ वह एड करिये कि वह कौन सा नोर्ट है जैसे हैं पच्छा सब्सक्राइब की बात करें मुझे इसको डिनोमेशन कहा जाता है डिनोमेशन कितने का मालोब एक परका सिक्क का डिनोमेशन है तो क्वांटिटी कितने उसकी और डिनोमेशन कितने उसका ठीक है जैसे कि मैं पहले पैसा बनेगा पचास वाले से प्लस वाई हंड़ वाले क्ने क्या करूंगा यहां से मुझे टोटल कर दोनों प्रस कर दूंगा तो मुझे में देते टू थाओलन टूपीस यह है इसका मतला मैं कहा सकता हूं कि 50 एक्स प्लस हंड़र वाई इस एकल टू टू थाओलेट यह इसमें से हम लोग टैन को कर लिए टैन को मतलब कॉमन निकाल लिए सॉल कर देंगा टैन को कॉमन दे सब्सक्राइब करने वाले हैं इसका मतलब फाइफ एक्स प्लस टैन वाई इस एकल टू हंड़र पहला एक्वेशन के त्यार अब बोल रहा था मीना गोट 25 नोट्स इन और 25 नोट्स इस तो टोटल मेले हैं अब नमबर नोट्स को एक्स और वाई मानत था इसका मतलब पास वह एक्वेशन बेसे आगया है मार पर और हम लोगा विसको सॉल्ट करने वाले हैं इसका मतलब फाइफ एक्स प्लस टैन वाई इस इकल टू टू हंड़र था और एक्स प्लस वाई इस एकल टू 25 यहीं था किसी भी को किसी को ही मैं प्लाइग आज जी मैंने लिपता हूं ज 25 से कराएंगे तो 5 x plus 5 y is equal to 25 125 होता है साइन चेंज करते हैं माईनस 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 यह खता हूं यह और यह बने लिए उनने पास पूरा-पूरा 5 y और यह बने गा 75 तो y की ब्यायूत 75 एपोन 55 के दिन एल बान पर 25 25 25 25 है ना 25 चला गया मतलब तो एक्स प्रस वाई इस उक्राइब तो एक्स प्लस 15 इसका मतलब मैं कह सकता हूं नंबर ओफ नोट्स ओफ रुपीज 50 इस उकल टू 10 एंड नंबर ओफ नोट्स ओफ रुपीज 100 इस उकल टू 50 यह कोशन अब बने है बहुत आसान कोशन था बस आपको कंसेप्ट जाना है कंसेप्ट आ समझ गए तो कोशन यहां को बनके त्यार हो जाते हैं अब लेते हैं इसका लास्ट बनने वाला है तो देखें कोशन बोला गया यह लेंकी कोशन है तो मैंने बताया था है का टाक्सी वाला कोशन था नहीं सब्सक्रइ। आपको यह भी रिए कोशन भी बने गा इसा है बिल्कुल से मेलटीज वही करना है आपको मैं कोशन से पहले समझा रहता हूं तो लैंडिंग लाइबरेरी एज फिक्स चार्ज और फर्स त्री डिज पहले तीन दिन के लिए आप किताब वहां से जब लेके जाते हैं तो उसका चार्ज बिल्कुल फिक्स है जितना भी चार् पर तिन दिन के लिए और उसके बाद में हर दिन के लिए कुछ चार्ज एक्स्टा बन जाता है जो फिक्स रहता है न यह चीज़ तो सरीता है 27 रुपीज पेड़ की है स्फोर 7 डेस के लिए एंड विल सूशी 21 रुपीज फॉर दा फाइब देस फाइंड फिक्स चार्ज लिए यह एक्स्टा डे तो चाफिक क्या है और चार्ज पर दे क्या है हमसे यह दो चीज़ है रहा था टी नहीं दो कुन चीज़ कह लेंगा लेट कह ल्यक्री कि मैंmas MundH फिक्स्ट चारज फिगर टुए प्लट एक्स हम लुड़ कर लिए एंड कितना है चार्ज पर दे इस इकल टू वाइं डेट कर दिया तब देखिए यहां पर बोला सरी था ने कॉंटी सेवन टॉपीज दे रही है अपोड़ें तो कॉशन ने थे फूर सेवन डिस सरी था इन कॉंटी सेवन टॉपीज दिया है साथ दिन के लिए उसमें तीन दि लिए तो जो पैसा था वो देना दिन अप्लास अब बच्छे साथ दिन चले कि चार दिन बच गे और चार दिन के रसाब से हर रोज का कुशना कुछ चार्ज पर दे लगने वाला है मतलब वाई रूपीज लगने वाला है हट डे का जो किसको 27 डूपीज टोटल बनाकर दे है हम पिसके लिए है तो एक्स प्लश्ण में तीन दीन दो गए एक्स के पास दो बच दीन वाए तो फ्रस्थ ей एकल टूटीव अब यहां पर एक्स को हम लोग कर दे उते हैं click67 लोग कर दिते हैं तो एक्स प्लस फोर वाई 27 होग्या एक्स प्लस टूब वाई इस एकल टु 21 माइनस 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 यह पूरा पूरा खता तो 2 y is equal to 6 y is equal to 3 y is equal to 3 और x में x के लिए x plus 4 y is equal to 27 था तो x plus 4 into 3 is equal to 27 हो गया है x plus 12 is equal to 27 हो चुका है तो x is equal to हो गया है x is equal to 27 मानस 12 x is equal to 15 मतलब हम लास्ट हम कहा देने वाले statement पे the fixed charge the fixed charge of library is equal to rupees 15 and charge per day is equal to rupees 3 तीन रुपए हर दिन के लग रहे है तो यह हम अपस कोश्मन के त्यार होगे अब हाँ तो आज का शेशन इतना ही था अगर आपको शेशन से कुछ मदब मिली हो तो प्लीज इस चैनल को subscribe करें अगर अपने subscribe नहीं कर रखा है like करके like करें comment करें बताए को session कैसा लगा अगर कोई आपके पास ऐसा कोशन है जो कि आपको solution नहीं दो पा रहा तो प्लीज आप मुझे बेजी मैं उसको solution आपको करके दूंगा ठीक और कुछ और कुछ और दिक्कत हों तो वह बताईए मैं यह कोशिश करता हूं कि आपको कोई दिक्कत ना हो पाए ज्यादे ज्यादा मैं जितने टाइम मिल पाता है मैं ऐसे बीड़ी बनाता है तो तो आज लिए तना ही करते हैं अब कर लिए सब्सक्राइब करके रखे खाने वारों यए और रीचाना को कि यह को मैंत्रे बताने वालों तो चैनल को सब्सक्राइब से झाल झाल